आज हम सॉल्व करेंगे problem set 15 chapter number 4 multiplication and division का। ओके, इसमें क्वेश्चन नंबर 1 है solve the following and write the quotient and remainder. Okay, तो अपने को डिवाइड करने बोला गया है। फर्स्ट नंबर क्या है अपना जो डिवाइड करने बोला गया है, 1 2 8 4 डिवाइड बाय 32। क्या बोला है, 1 2 8 4 डिवाइड बाय 32। अब हम इसे डिवाइड करेंगे और हमें क्या क्या लिखने बोला गया है, question and write the remainder. Okay, तो हम डिवाइड करते हैं 1 2 8 4, किससे डिवाइड करने का इसे 32 से। तो 32 के टेबल में 128 आता है, हाँ आता है, कितने था, 4 था, 128। ओके, सब ये 0 0 0 और ये 4 और एक 0 था 0। ओके, इसका आंसर आ जाएगा अपने को। इसे डिवाइज़र बोलते हैं, इसे डिविडेंड बोलते हैं, इसे क्वेश्चन बोलते हैं और इसे रिमाइंडर बोलते हैं। तो अपने को क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन और रिमाइंडर लिखने के लिए। तो ये रिमाइंडर और ये हो गया अपना, इसे हम डिवाइज़र बोलते हैं, इसे हम डिविडेंड बोलते हैं, इसे क्वेश्चन बोलते हैं और इसे रिमाइंडर बोलते हैं। तो अपने को क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन और रिमाइंडर लिखने के लिए। क्या बोला है, क्वेश्चन और रिमाइंडर लिखने के लिए। तो हमें क्वेश्चन क्या आया अपने आंसर में, क्वेश्चन क्या आया, क्वेश्चन का आंसर अपने को 40 और रिमाइंडर कितना आया 4, रिमाइंडर कितना आया 4। ओके, ये अपना क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर। अब हम क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है 5 5 8 6 डिवाइड बाय 5 5 सॉरी 522। तो हम इसे भी 80 7। Question number 2 है 5586 डिवाइड बाय 87। तो हम इसे भी डिवाइड करते हैं। ओके, 5 5 8 6 डिवाइड बाय 87। ओके, अब ये 87 6 87 6 क्या आएगा 5 2 2। ओके, अब इसे माइनस करेंगे, 8 में से 2 गया 6, 5 में से 2 गया 3, 5 में से 5 गया 0। ओके, और ये 6 एज it is नीचे। अब 87 के टेबल में 366 आता है, नहीं आता, तो उससे छोटा नंबर क्या आएगा 3 4 8। ओके, कितने था 4 था माइनस। अभी दोनों का आंसर आ जाएगा अपने को, 6 में से 8 नहीं जाएगा तो ये हो जाएगा 16, ये हो जाएगा 5। 16 में से 8 गया 8 और 5 में से 4 गया 1। क्या है इसका आंसर हमें 18। अब इसमें अपने को क्वोशेंट क्या आया है 64 और रिमाइंडर आया है 18। Therefore quotient is equal to 64 and remainder कितना है 18। ये अपना क्वेश्चन नंबर 1 और 2 हो गया। ओके, हम और आगे का क्वेश्चन नंबर 3 भी देखते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है 1207 डिवाइड बाय 27। अब इसे हम डिवाइड करते हैं, 1207 डिवाइड बाय 27। ओके, 27 के टेबल में 120 आता है, हाँ आता है। कितने था 4 था, नहीं 120 नहीं आता, तो उससे छोटा नंबर क्या आता है 108। ओके, देखो डिवाइड करते समय कभी भी यही नंबर आना चाहिए या तो इससे छोटा आना चाहिए, उससे बड़ा हम नहीं ले सकते। तो 27 के टेबल में 120 तो नहीं आएगा, तो हम उसे छोटा लेंगे जो है 108। और कितने का आता है वो इधर लिखने का, जैसे 27 4 था 108। अब ये दोनों का हम माइनस करते हैं, ये 0 में से नहीं जाएगा तो कैरी हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा। 10 में से 8 गया 2, 1 में से 0 गया 1। ओके, और ये 0। अब ये क्या होगा 7 कैरी। 27 के टेबल में 127 आता है, नहीं आता है, तो उससे छोटा क्या आता है 108। कितने था 4 था। ओके, अब ये भी माइनस हो जाएगा, 7 नहीं जाएगा तो ये 17, ये 1, 17 में से 8 गया 9, और ये 1 में से 0 गया 1, और ये 0। तो क्या है इसका आंसर अपने को, क्वोशेंट आया 44 और रिमाइंडर आया 19। तो लिखने का quotient is equal to 44 Remainder is 19। ये क्वेश्चन नंबर 3। अब हम क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है अपना 8543 डिवाइड बाय 41। अब इसे भी हम डिवाइड करते हैं। 8543 डिवाइड बाय 41। ओके, 41 के टेबल में 85 आता है, नहीं आता है, उससे छोटा क्या आता है 82। कितने ज़ा 2 ज़ा। ओके, अब इसे हम माइनस करते हैं। 5 में से 2 गया 3, 8 में से 8 गया 0, 4 नीचे आ जाएगा। 41 के टेबल में जाता है, नहीं जाता है, तो अपन 0 ज़ा लिखेंगे, तो 0 ज़ा 0, 4 3। 41 के टेबल में 343 जाता है, नहीं जाता है, तो उससे छोटा क्या जाएगा 3 2 8, 328। कितने ज़ा 8 ज़ा। ओके, 3 में से नहीं जाएगा तो ये 13, ये हो जाएगा 3, 3 में से 8 गया 5, 3 में से 2 गया 1, और ये 3 माइनस ये 0, तो इसका रिमाइंडर क्या है अपने को 50। Therefore quotient is 208 and remainder is 15। अब हम क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है अपना 2304 डिवाइड बाय 21, सॉरी 21 नहीं 43, 2304 डिवाइड बाय 43। हम इसे डिवाइड करते हैं। 2304 डिवाइड बाय 43, 43, 233 आएगा, 43 के टेबल में नहीं आएगा, उससे छोटा क्या आएगा 215। कितने ज़ा 5 ज़ा। ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 2, 10 में से 5 गया 5, ये 1 ये 0। 43 के टेबल में 154 जाएगा, नहीं जाएगा, उससे छोटा क्या जाएगा 129, ये हो जाएगा 3, ये हो जाएगा 4 में से नहीं जाएगा तो 14, और ये 4, 14 में से 9 गया 5, ये 2 और ये 0, क्या आएगा 25। Therefore quotient is 53 and remainder is 25। Okay, अब हम क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं जो कि अपना लास्ट क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन नंबर 6 है 56741 डिवाइड बाय 26, 56741 divide by 26।
26 2 ज़ा 52, क्योंकि उससे बड़ा नहीं चाहिए अपने को, या तो वही नंबर चाहिए या तो उससे छोटा है। 26 2 ज़ा 52 जो 56 से छोटा है, तो अपने को ये लेंगे अपन, या तो वही आना चाहिए तो उससे बड़ा आना चाहिए, सॉरी छोटा आना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, ये 6 में से 2 गया 4, ये 0 7 नीचे आ जाएगा। 26 के 7 में 47 जाएगा टेबल में जाएगा, लेकिन उससे छोटा चाहिए अपने को, या तो वही चाहिए। 26 के टेबल में 47 जाएगा, नहीं जाएगा, तो उससे छोटा जाएगा, हाँ। 26 के टेबल में 47 जाएगा, नहीं जाएगा, तो अभी हम उससे छोटा नंबर लेंगे, उससे छोटा नंबर तो 1 से ही 26 आएगा। ठीक है, अभी इसे हम माइनस करेंगे, 7 में से 6 गया 1, 4 में से 2 गया 2, ओके, और ये 1 कैरी हो जाएगा, 4 सॉरी ये 4 कैरी हो जाएगा। अब 26 के टेबल में 214 आता है, नहीं आता है, तो उससे छोटा क्या आएगा 208, कितने था 8 से, ये 14 हो जाएगा, ये 0 हो जाएगा। 14 में से 8 गया 6, और ये 1 अभी कैरी, और ये दोनों तो 0 0 हो जाएंगे। तो क्या 61 आता है, नहीं आता है, तो उससे छोटा क्या आएगा 52, 2 से क्या आ जाएगा 9, ये 11 और ये 5, 11 में से 2 गया 9 और ये 0, ये 5 में से 5 गया 0, क्या है रिमाइंडर अपना 9। Therefore question is 2182 और रिमाइंडर आ गया 9। ओके, I hope आपको ये 6 के 6 सम आ गए रहेंगे। ये अपना क्वेश्चन नंबर 1, ये अपना क्वेश्चन नंबर 1, ये क्वेश्चन नंबर 2, ये क्वेश्चन नंबर 3, ये क्वेश्चन नंबर 4, ये क्वेश्चन नंबर 5 और ये है क्वेश्चन नंबर 6। अभी हम इसका क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। ओके, जो कि वर्ड प्रॉब्लम है। हमारा वर्ड प्रॉब्लम है how much hours will be take to travel 336 kilometre at a speed of 48 kilometre. ठीक है, अपने को पूछा गया है कि अपने को इतना डिस्टेंस ट्रैवल करने का है, कितना 336। ठीक है, और अपने को स्पीड दी गई है, कितना स्पीड है 48 किलोमीटर पर आवर। तो अपने को पूछा गया है कि हम अगर इतने स्पीड से चलेंगे गाड़ी लेके, इतना डिस्टेंस अगर कवर करेंगे तो कितना टाइम लगेगा पहुंचने के। वही अपने को आवर्स पूछा गया है, कितने आवर्स में अपन इतना स्पीड सॉरी इतना डिस्टेंस कवर करेंगे। तो अपना फॉर्मूला क्या होता है, Speed is equal to distance upon time. Okay, तो उस हिसाब से अपन करते हैं। तो क्या हो जाएगा अपना 4 3 3 6 divide by 48। Okay, 336 divide by 48, जो अपना डिस्टेंस है उसे हम स्पीड से डिवाइड कर देंगे तो अपने को क्या मिल जाएगा, टाइम मिल जाएगा। ओके, तो 48 के टेबल में 336 आता है, हाँ आता है, कितने था, 7 था, 7 था 336, अपना रिमाइंडर 0 आ गया। तो ये जो अपने को ये क्वेश्चन आया यही अपना हार है, मतलब इतना टाइम लगेगा उसको पहुँचने में। Therefore how many hour will take to travel, 7 hours will be take to travel. Okay, क्या आंसर आ जाएगा इसका, 7 hour will be take to travel. Okay, I hope आपको क्वेश्चन नंबर 2 भी समझ में आ जाएगा। इसका एक फॉर्मूला होता है कि time is equal to distance plus speed. Okay, ये इसका एक फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो हमने इसको जितना डिस्टेंस है उसको स्पीड से डिवाइड किया तो अपने को टाइम निकल गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, Girijan need 35 carton to pack 1400 books. There are an equal number of book in every carton. How many books did she pack into each carton? ठीक है, गिरिजन है, उन्हें 35 कार्टून पैक किया। ठीक है, उन्होंने कितना कार्टून पैक किया, 35 कार्टून, और उसमें टोटल बुक कितने आ गए, 1400 बुक्स। तो अपने को पूछा गया है कि उसने एक कार्टून में कितना बुक भरा है वो हमें बताइए सॉल्व करके। तो हम क्या करेंगे कि टोटल जितने बुक्स हैं उसे हम कार्टून से डिवाइड कर देंगे, तो हमें एक कार्टून में कितना रखा गया है वो पता चल जाएगा। ठीक है, तो 35 के टेबल में 1400 आता है, हाँ आता है, कितने था, 40 था। ओके, 35 40 था 1400। ओके, तो इसका आंसर आपका 0 0 आ जाएगा। तो इसमें अपने को क्वेश्चन क्या आ जाएगा, 40 और रिमाइंडर 0। तो ये क्या हो गया, number of books in one carton. Therefore Girijan मतलब Girija pack 40 book in each carton. कितना गिरिजन ने कितना पैक किया? 40 बुक हर कार्टून में पैक किया। Girijan pack 40 books in each carton. आपको I hope question number 3 भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 है अपना, the contribution for a picnic was 65 rupees each. All together 2925 rupees were collected. How many had paid for the picnic. ठीक है, मतलब एक पिकनिक जा रही है, वहाँ पर पिकनिक की फीस कितनी है? 65 रुपीज़ है। ठीक है, अपने को बोला गया कि अपने को टोटल जो पिकनिक से कलेक्ट किया गया कितना है? 2925। ये लोग बोल रहे हैं कि इतना पैसा हमारा कलेक्ट हो गया है पिकनिक के लिए। तो हमें इसके आधार पर पूछा गया है कि कितने लोग पिकनिक में आ रहे हैं वो हमें बताइए। तो हम क्या करेंगे कि जितना पैसा कलेक्ट हुआ है उसे एक पिकनिक मतलब जो एक प्राइस है ना एक बंदे का, उसे हम डिवाइड कर देंगे, तो हमें कितने बंदे आ रहे हैं वो मिल जाएगा। मतलब total amount collected for a picnic divided by each person cost. Okay, तो हम इसे डिवाइड कर देंगे। तो 65 डिवाइड बाय 2925 से हमें डिवाइड करना पड़ेगा इसे। 65 डिवाइड बाय 2925। ओके, 65 के टेबल में 292 आता है, नहीं आता है, तो उससे छोटा क्या आएगा? 260। कितने ज़ा? 4 ज़ा। अब इसे हम माइनस करेंगे, 2 में से 0 गया 2, 9 में से 6 गया 3, ये 0, अब ये 5 नीचे आ जाएगा। 65 के टेबल में 325 आता है, हाँ आता है, कितने ज़ा? 5 ज़ा, 325। ओके, आ गया 0। ओके, तो हर एक बंद मतलब टोटल ये जो आंसर आया ऊपर का जो क्वेश्चन का, ये क्या है? नंबर ऑफ पीपल्स, मतलब इतने लोग का मनी कलेक्ट किया तब जाके इतना पैसा हमने जमा किया। तो क्या लिखेंगे आप लोग? 45% paid for the picnic. Okay, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन था। ठीक है, ये थोड़ा मतलब ट्रिकी क्वेश्चन था कि इसमें बोला गया था कि इतना मनी कलेक्ट हुआ है और एक बंदे का प्राइस दिया गया था। तो हम क्या करेंगे, जितना मनी कलेक्ट किया गया है और एक बंदे के प्राइस से डिवाइड कर देंगे, तो हमें मालूम पड़ जाएगा कितने बंदे लोग का मनी कलेक्ट हुआ है जो पिकनिक में आ रहे हैं। Therefore 45% paid for the picnic. अब हम क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 है, which number on been multiply by 56 to give the product of 9686। ठीक है, हमें पूछा गया है कि हम इस जो ये नंबर है ना 56, इसे किससे मल्टीप्लाई करें कि ये प्रोडक्ट आना चाहिए, मतलब 56 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि ये आंसर आए अपने को, क्या 9650। तो हम क्या करेंगे कि ये दोनों को डिवाइड कर देंगे, तो अपने को जो क्वेश्चन आएगा वही अपना नंबर होगा जिससे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आंसर आएगा। क्या है 9688 डिवाइड बाय 56। अब 56 के टेबल में 96 तो नहीं आएगा, तो उससे छोटा क्या आएगा 56 है। 56 1 ज़ा 56, ये हो जाएगा 0, ये हो जाएगा 4 और ये 8 नीचे। 56 के टेबल में 400 आता है, नहीं आता है, उससे छोटा क्या आएगा 392, कितने ज़ा 7 ज़ा। ओके, अब इसे हम माइनस करते हैं, 8 में से 2 गया 6, ये 10 और ये 3, ये हो जाएगा 9, ये हो जाएगा 0, ये आ जाएगा नीचे। ओके, अब 56 के टेबल में 168 आता है, हाँ आता है, कितने था 56 के टेबल में 168 आता है, हाँ आता है, कितने था 3 ज़ा, कितना 3 ज़ा 168। ठीक है, मतलब हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 173 से मल्टीप्लाई करने का, तो अपने को ये आंसर आ जाएगा। Therefore we should multiply 56 by 173 to get a product of 9688। Okay, which will multiply by 56 by 173। तो ये किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अपने को 173 से, to get a product of 9688 से। ओके, I hope आपको क्वेश्चन नंबर 5 भी आ गया रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 से, if 48 sheets are required for making one notebook, how many notebook at the most will 5880 sheet make and how many sheet will be left over। ठीक है, मतलब अपने को बोला गया है कि ये टोटल शीट दिए गए, शीट मतलब पेजेस दिए गए हैं, और अपने को बोला गया है कि ये 48 शीट छाटी है अलग अलग, मतलब उतने उतने पेज का ये बुक बनेगा, मतलब नोटबुक बनेगा। ठीक है, मतलब अपनी नोटबुक कितने पेज की बनेगी, 48 पेज की बनेगी। तो हम क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ शीट कितने हैं 5880, और अपने को कितने पेज की बुक बनाने की है 48। ठीक है, वही पूछा गया कि कितने बुक बनेंगे, तो हम क्या करेंगे total number of sheet divide by कितने पेजेस की बुक बनाने की उसे डिवाइड कर देंगे। ओके, तो 48 के टेबल में 58 आता है, नहीं आता है, तो उससे छोटा क्या आता है इससे छोटा है 48 ही आता है, ठीक है। तो कितने सा 1 सा 48, 8 में से 8 गया 0, ये 1 8। 48 के टेबल में 100 आता है, नहीं आता है, उससे छोटा क्या आएगा 96, ये हो जाएगा 2, ये 10 और ये 0, 10 में से 9 में से 1 9 गया 1, ये 0। 48 के टेबल में 102 आता है, सॉरी 120 आता है, नहीं आता, उससे छोटा क्या आएगा 96, ये भी 2 था। क्या आंसर अपने को 24। तो ये देखो क्या आया अपने को क्वेश्चन 122। क्वेश्चन क्या है 122, मतलब हम इतने पेजेस रहेगा तो कितने बुक बना पाएंगे, 122 बुक बना पाएंगे। और कितना पेजेस बाद में बचेगा थोड़ा, ये जो रिमाइंडर है अपना लेफ्ट पेजेस है जो पूछा गया था ना अपने को, कितने पेजेस आपके बचेंगे, कितनी नोटबुक बनेगी और कितने पेजेस बचेंगे वो यहाँ पर है। तो अपने को फाइनल आंसर क्या लिखना पड़ेगा, 122 notebook were made and 24 sheets are left over. Okay, ये पूछा गया था, ये टोटल नंबर ऑफ शीट्स थे और कितने की बुक बनाने की थी अपने को, 48 की बनाने की थी। तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो अपने को क्वेश्चन आएगा वो अपने नोटबुक बनेंगे और जो रिमाइंडर आएगा वो पेज लेफ्ट ओवर होंगे। ये थोड़ा हार्ड क्वेश्चन था, लेकिन आप I hope आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। What will the question be when the smallest 5 digit number is divided by the smallest 4 digit number? Okay, चलो हमें बताइए कि स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर क्या है। 1 0 0 0 0 1 2 3 4 5। क्या है smallest digit number, 5 digit number है 10,000। तो ये क्या है स्मॉलेस्ट 5 डिजिट, और बिगेस्ट क्या होगा अपना 1 0 0 0, ये 4, सॉरी बिगेस्ट नहीं, स्मॉलेस्ट 5 था और ये स्मॉलेस्ट 4 रहेगा। स्मॉलेस्ट क्योंकि अपने को स्मॉलेस्ट 4 दिया गया है ना, तो स्मॉलेस्ट 4 डिजिट। ओके, तो हम इसे डिवाइड करेंगे, वही पूछा गया है। इसमें हमें करना पड़ेगा कि जो स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर है उसे स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर से डिवाइड करने बोला गया है। तो ये हो जाएगा 1 0 0 0 1 2 3 4 5 1 2 3 4। ओके, देखो ये कितने से हो जाएगा, 10 ज़ा 10 ज़ा 1000 10 ज़ा 10,000। ओके, तो हो जाएगा 0, तो क्या आएगा 10। तो अपने को वही पूछा गया था कितना आएगा देयरफॉर, और क्या पूछा गया था क्वेश्चन, तो क्वेश्चन क्या है अपना 10 है, रिमाइंडर तो पूछा ही नहीं गया, रिमाइंडर 0 है तो कुछ मतलब नहीं है। तो क्वेश्चन कितना आ गया, क्वेश्चन Is equal to 10, ये पूछा गया था। Therefore the quotient is equal to 10। I hope आपको ये सातों के सातों क्वेश्चन समझ में आ गए रहेंगे। ये अपना क्वेश्चन नंबर 2, ये अपना क्वेश्चन नंबर 2, ये है क्वेश्चन नंबर 3, ये है क्वेश्चन नंबर 4, ये है क्वेश्चन नंबर 5, ये है क्वेश्चन नंबर 6, ये है क्वेश्चन नंबर 7। I hope आपको ये वर्ड प्रॉब्लम भी अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। Thank you.